हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे desifoodzaika channel में। और आज हम बनाने वाले हैं चिकन और आलू का ग्रीन सालन। और ये हम बनाने वाले हैं कुकर में। आप इसका कलर और टेक्सचर देख सकते हो, ये बहुत ही ज़बरदस्त बनकर रेडी हुआ है और ये बहुत स्वादिष्ट भी है खाने में। तो इसकी पूरी रेसिपी जानने के लिए आप मेरे वीडियो में बने रहे और आखिर तक जो है मेरा वीडियो देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो then please subscribe कर दीजिए मेरे चैनल को और जो है बेल आइकन वो भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन वक्त पर मिलती रहे। यहाँ पे मैंने लिया हुआ है आधा किलो चिकन। इसको मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी। इसको मैंने तीन पानी से धोया है। तीन पानी के बाद मैंने इसमें नींबू ऐड करके इसको पाँच मिनट के लिए रखा, क्योंकि इसमें जो एक स्मेल आती है चिकन की वो मुझे पसंद नहीं है। तो नींबू डाल के पाँच मिनट रखने के बाद मैंने इसको और दो तीन बार पानी से धोया है, ठीक है। तो इससे जो है आपके चिकन में जो स्मेल आती है वो दूर हो जाएगी। अब मैं इसको मैरिनेट कर रही हूँ अपना दही के साथ, ठीक है। इसको दही में मैरिनेट करके रखेंगे हम थोड़े टाइम के लिए और बाकी की प्रिपरेशन करेंगे। और अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप विनेगर का इस्तेमाल करके भी चिकन वॉश कर सकते हैं, जिससे आपके चिकन में जो एक स्मेल होती है वो नहीं आएगी। तो जी हमने इस चिकन को साइड में रखना है और हमने यहाँ पे ले लिया हुआ है ये नारियल, ठीक है, और ये अदरक, मिर्ची और लहसुन ये हमने लिया है। और मैं यहाँ पे लूँगी धनिया। तो ये आधा नारियल लिया है मैंने, आधे का भी आधा यानी पाव नारियल लिया है। ज़्यादा हम इसमें खोपरा यूज़ नहीं करेंगे, ज़्यादा नारियल इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे। और नारियल का जो ऊपर का पार्ट होता है ब्लैक कलर का, वो हमने निकाल दिया है, ठीक है। और ये यहाँ पे मैंने धनिया लिया हुआ है। इसमें हम रेड कोई भी कलर ऐड नहीं करेंगे, रेड मिर्ची या फिर रेड मसाला पाउडर या कुछ भी, क्योंकि हमने इसको ग्रीन बनाना है। तो यहाँ पे मैंने प्याज भी लिए हुए हैं दो, जिसको मैंने लंबा लंबा कट करके लिया हुआ है। तो हमको अभी क्या करना है, हमको इसको सबको भूनना है, ठीक है। तो साथ ही मैंने गरम खड़ा मसाला में लिया हुआ है ये आ, अपना काला मिरी, खसखस, तीन इलायची और अपना दालचीनी, लौंग और बड़ी सोप, ठीक है, बड़ी सोप। तो ये हमने लिया हुआ है। अब हमको भूनना ही करनी है इन सब चीज़ों की। तो पहले जी मैंने यहाँ पे प्याज को ब्राउन कर लिया अच्छे तरीके से। प्याज के साथ मैं इसमें ब्राउन कर लूँगी अपना नारियल, ठीक है। नारियल आपने ब्राउन करना है अच्छे तरीके से, नारियल को इसमें ऐड कर देंगे। अब प्याज और नारियल यहाँ पे अच्छे से ब्राउन हो गए हैं, ये ठंडा हो जाएगा। साथ ही हम इसमें ब्राउन कर मतलब थोड़ा सा भून लेंगे अपना लहसुन और अदरक को भी हम अच्छे से भून के इसमें ऐड करेंगे। लहसुन थोड़ा आप ज़्यादा लें, मेरे घर पे कम था तो मैंने कम इस्तेमाल किया है। आप थोड़ा सा लहसुन का इस्तेमाल जो है थोड़ा ज़्यादा करें, ठीक है, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये हरी मिर्ची भी मैंने इसमें भून के ऐड कर दी है। अब हम जो है खड़े मसाले जो हमने यहाँ पे लिए हुए थे, लौंग, दालचीनी और अपना काला मिरी और बड़ी सौंफ और खसखस, ये सबको भी हम अच्छे से भून के इसमें ऐड करेंगे। और आपको जो है ये भुना हुआ जो चीज़ है, आ, सब चीज़ें भुनी हुई जो है उसको अच्छे से ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद ही आपको इसको पीसना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने खड़े मसाले थे वो भी भून लिए हैं, वही मैं प्लेट में ऐड कर रही हूँ साइड में। तो ये देखिए हमारे, हमने जो खड़े मसाले भुने हुए थे वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिए, ठीक है। अब ये हो गया। अब इसको क्या करना है, इसको ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद हम इसको जो है आ, मिक्सी में पीस लेंगे। अब ये पूरा ठंडा हो गया है। अब मैं इसको मिक्सी जार में डाल के इसको पीसूँगी। पहले आपको इसको बिना पानी के पीसना है, ठीक है। पूरा मसाला मैं इसमें ऐड कर दूँगी और पहले आपको इसको बिना पानी के पीसना है, फिर इसमें पानी थोड़ा सा अगर आपको लगे तो ऐड करके पीसना है। साथ ही में मैंने ऊपर ऐड कर दिया है धनिया, थोड़ा धनिया हम इसमें ज़्यादा ऐड करेंगे, आप चाहे तो इसमें थोड़ा पुदीना भी ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए हमारा मसाला जो है पिस के हो गया है। मैंने इसमें पानी ऐड किया था, करीब करीब दो चार चम्मच मैंने पानी ऐड किया था, ताकि अच्छे से मसाला एकदम स्मूथ हो जाए, एकदम स्मूथ हो जाए, ताकि जो ग्रेवी है उसका टेक्सचर एकदम बढ़िया आए, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कुकर चढ़ा दिया क्योंकि हम कुकर में चिकन बनाने वाले हैं। अब मैंने कुकर में तेल ऐड किया है, तेल थोड़ा ज़्यादा ऐड करेगा आप, ठीक है। कम तेल चिकन में अच्छा नहीं लगता, तो थोड़ा सा आप तेल ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर आप कम तेल खाते हो तो आप कम तेल में बना सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा प्रेफर करती हूँ कि चिकन और फ़िश ये सब जो चीज़ें होती है उसमें थोड़ा तेल ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन डिपेंड आपके आपके ऊपर है कि आपको कैसे क्या ऐड करना है तेल। और मैंने यहाँ पे तेल में ऐड कर दिया था अपना जो हम लोग ने मिक्सी में पीसा हुआ मसाला था वो, और साथ ही में जो बचा हुआ मसाला था मिक्सर में उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके आपको इसको अच्छे से भूनना है, ठीक है। जितना भूनोगे उतना ही आपका जो है चिकन का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा उभर के आएगा। अब हमने इसमें ऐड कर देनी है हल्दी, थोड़ी सी हल्दी और धनिया का पाउडर मैं इसमें ऐड करूँगी। हमको इसमें कोई भी लाल मिर्ची का पाउडर नहीं ऐड करना है, बिल्कुल भी हमको इसमें वो सब चीज़ें ऐड नहीं करनी है, क्योंकि फिर उसका कलर ग्रीन नहीं आएगा, फिर वो कलर अलग हो जाएगा। ओके, इसको अच्छे से भूनेंगे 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 भूनेंगे, ठीक है। और जब इसमें हल्का हल्का ये तेल छोड़ना चालू कर देगा ना, जब इसमें तेल छूट जाएगा, देखो एकदम इसमें का पानी सूख गया है, तब मैं इसमें जो हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था चिकन हमारा दही में, वो मैंने इसमें मैं इसमें ऐड कर दूँगी, ठीक है। और और कुछ नहीं करना हमको, अब बस इसमें हमको पानी ऐड करना है जितना हमको चाहिए। तो पानी आप थोड़ा सा कम ऐड करिएगा क्योंकि चिकन अपना पानी छोड़ता है, तो आप पानी उस हिसाब से ऐड करिए कितनी आपको ग्रेवी की थिकनेस या कितना आपको पतला ग्रेवी चाहिए। हमको थोड़ा सा पतला चाहिए तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा ऐड करेंगे। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर दूँगी आलू, क्योंकि चिकन को पकने के लिए सेम ही टाइम लगता है जितना आलू को लगता है कुकर में, ठीक है। वही दो तीन सीटी में चिकन भी पक ही जाता है। अभी हमने इसमें ऐड कर दिया है एक प्याली भर के, एक प्याली भर के पानी इसमें ऐड करा हुआ है। तो देखो कितना कितना ग्रीन ग्रीन मस्त लग रहा है। अब जब ये पक के रेडी हो जाएगा ना, आप देखना इसके ऊपर कितनी अच्छी तरी आई हुई होगी।
ठीक है। और आपको ये ध्यान रखना है, चिकन है ये, मटन नहीं है, तो कुकर में आप इसकी पाँच सात आठ नौ इतनी सीटियाँ ना ले। आपको इसको पकाना है दो से तीन सीटी, बस दो से तीन सीटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। या तो फिर आप दो सीटी में ही कुकर बंद कर दीजिए। अगर आपने कुकर चेक करके देखा कि चिकन पका हुआ नहीं है तो आप एक्स्ट्रा सीटी ले लीजिए एक, लेकिन ज़्यादा ओवर कुक फिर हो जाएगा चिकन, फिर वो अच्छा नहीं लगता। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप दो सीटी, मतलब दो सीटी लीजिए या ज़्यादा से ज़्यादा तीन सीटी ही आप इसका जो है लीजिए, ठीक है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं चिकन मसाला। आप कोई से भी ब्रांड का चिकन मसाला, चिकन पाउडर इसमें ऐड कर सकते हो, ओके। चिकन जो मसाला आता है एवरेस्ट का या जो भी ब्रांड का आपको इसमें ऐड करना है, आपने इसमें ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी धनिया का पत्ता थोड़ा सा ऊपर से, ठीक है। और धनिया का पत्ता ऐड करने के बाद मैं इसको जो है अपना कुकर का ढक्कन लगा के फिर इसकी दो से तीन सीटी लूँगी, ओके। तो मैंने सीटी का आपको बता दिया कि आपको कैसे क्या करना है सीटी का। धनिया डाल दिया, अब ढक्कन बंद और इसका लेंगे सीटी। और यहाँ पे जो है सीटी कुकर की हो गई है। मैंने तीन सीटी में पकाया है ये चिकन। ये कुकर टू कुकर डिपेंड करता है, तो आपको आपके कुकर का नॉलेज बेहतर होगा कि कितना सीटी लगेगा। तो ये देखिए, ये बहुत ही डिलीशियस जो है Green chicken curry या Green chicken ka Salan बनकर हो गया है रेडी। इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया डाल देंगे और ये बस तैयार है खाने के लिए। आप इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, बाजरे की रोटी, ज्वारी की रोटी के साथ खा सकते हो और इसका मज़ा ले सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मेरे वीडियोस को लाइक करिए और जो है बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलती रहे। और तब तक के लिए आपका प्यार, आपकी दुआ मुझे बरसाते रहना, अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखना। मैं आपको मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और अगर कोई क्वेश्चंस हो इससे रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या Instagram पे पूछ सकते हो।